Hello everyone and welcome to my channel स्वागत है आपका फिस से एक नया वीडियो में जहां हम बात करते हैं डाइनोसार्स के बारे में मेरा नाम है शुबोजीत और मैं आपको लेके जाता हूँ एक ऐसी अनोखी दुनिया में जहां हम इनसान तो क्या हमारे पूर्वज भी पैदा नहीं होए थे और तब दुनिया पर राज था डाइनोसार्स का जुलैसिक पर्क का ये फील शाहिद सबको याद है मगर इतना बड़ा शिकारी तीराइनोसार्स रेक्स क्या सच में एता अंधा था तो आज हम ये डिसकस करेंगे कि डाइनोसार्स का आइसाइट कैसा था वाट काइंड अइसाइट डिडाइनोसार्स हैं आखें सॉफ्ट टिशूस से बने होते हैं और जैसे कि हम जानते हैं सॉफ्ट टिशूस कभी फॉसिलाइज नहीं होते इसी लिए डाइनोसार्स की आखें exactly कैसे दिखते थे ये हमें पता नहीं मगर फिर भी डाइनोसार्स के स्कल्स में जो आई सॉकेट्स थे उन आई सॉकेट्स की स्ट्रक्चर को देख कर और आखों के आजपास बोन्स का एक रिंग होता है जिसे हम स्कलेरल रिंग कहते हैं कुछ डाइनोसार्स में ऐसे स्कलेरल रिंग का फॉसिल्स मिले है इन स्कलेरल रिंग को देख कर भी हम डाइनोसार्स के आखों के बारे में बहुत सरे इन्फॉर्मेशन हम पता कर सकते हैं जिस साल जुरासिक पार्क रिलीज हुआ मतलब 1993 में उसी साल युनिवर्सिटी ओफ ओरेगान के एक रिसर्चर प्रोफेसर केंट स्टीवेंस ने एक प्रोजेक्ट डिजाइन किया जिसका नाम था डाइनोमॉर्स इस प्रोजेक्ट का एम था डाइनोसॉर्स के बहुत सारे 3D मॉडल्स क्रियेट करके उनको स्टडी करना 3D मॉडल्स क्रियेट करने के बाद उस प्रोफेसर ने डाइनोसॉर्स का आइसाइट भी कैलकुलेट किया और इस स्टडी आधारित्था डाइनोसॉर्स के कुछ आज के बचे हुए रिष्टदार क्रोकोडिलियन्स, ओस्ट्रिच और इगल के आइसाइट के उपर आज हम जानते हैं कि क्रोकोडिलियन्स और बर्ड्स दोनों के पास कलर जीशन है मतलब दोनों रंग देख सकते हैं और क्योंकि यह डाइनोसॉर्स के करीवी रिष्टदार है इसलिए यह मानने में कोई भी दिक्कत नहीं कि डाइनोसॉर्स के पास भी कलर जीशन था हम यह भी जानते हैं कि क्रोकोडिलियन्स और कुछ बर्ड्स दिन में और रात में भी बहुत अच्छी तरह से देख सकते हैं तो साइंटिस्ट का मानना है कि शायर डाइनोसॉर्स का विशन भी ऐसा ही था तो यह स्टड़ी कैसे किया गया? 3D मॉडल्स के मदद से बाइनोकुलर विशन मतलब दो आखे एक साथ जितना देख सकते हैं उसका एंगल कैलकुलेट किया गया जितना ज्यादा बाइनोकुलर विशन उतना ज्यादा डेफ्थ परसेप्शन मतलब दो अलग चीज़ों में डिफरेंशेट करने की शमता इस टेडी का रेजल्स से ये पाया गया कि टीरेक्स के पास धमाकेदार और लाजवाब आईसाइट था टीरेक्स के सकल ऐसा है कि उसके आखे सामने की तरह पॉइंट इट था बिलकुल इंसानों की तरह और उसकी नाख का पोर्शन जिसे हम स्नाउट कहते हैं उनके आईसाइट का पर उसका स्नाउट का भी कोई भी अब्स्ट्रक्शन नहीं था इसलिए उसका बाइनोकुलर विशन बहुत अच्छा था उसका रेंज 55 डिगडी तक था एक हॉक से भी ज्यादा और हम तो ये जानते ही है कि हॉक आईसाइट के लिए बहुत फेमस है तीरेक्स का आईसाइट एक इंसान से 13 गुना बैजरीन था और वो 6 किलोमेटर तक देख सकता था मतलब 60 फुटबॉल फिल्ड की जितना लंबाई मतलब है अगर हम तीरेक्स के सामने ना भी हिले तो भी वो हमें आसाइट से देख सकता है और खा भी सकता है अगर टीरेक्स से कम प्यार किया जाए तो एलोस अरस का भी बाइनकुलर विशन था मंगर टीरेक्स जितना अच्छा नहीं उसका बाइनकुलर विशन का रेंज सिर्फ 20 दिग्री तक था और उसका स्नाउट भी उसके बाइनकुलर विशन में एक अब्स्रक्शन बनता था अब आते हैं केरा केरोडॉन्टुसौरस पे केरा केरोडॉन्टुसौरस के दो आखे स्कल के सामने के वज़े स्कल के साइड की तरफ था इसी लिए उसका बाइनकुलर विशन बहुत ही पूर था और वो एक आख से एक ही तरफ देख सकते थे दूसरी तरफ देखने के लिए उसको पूरा सर घुमाना पड़ता था एक ग्रूप ओफ डाइनोसौरस थे जो बाइनकुलर विशन के रेंज में टीरिक्स को टककर दे सकते थे वो थे रैप्टर्स वेलासी रैप्टर और डीनोनिकस का बाइनोकुलर विशन का रेंज साथ डिग्री तक था ये तो गए मीट इटर्स के बाद अब आते हैं हार्वीवोरस डाइनोसौरस के आई साइट पे हर्वीवोरस डाइनोसौरस में सिर्फ पैकिसेफालोसौरस पर ही स्टडीज किये गया है और साइंटिस्ट ये मानते हैं कि बाकी प्लैंट इटिंग डाइनोसौरस के तरह ही पैकिसेफालोसौरस के आखे उनके स्कल के दो साइड पे थे इसलिए उनका binocular vision अच्छा नहीं था मगर depth perception बहुत ही अच्छा था और इसलिए वो शिकारी डाइनोसर्स को बहुत दूर से देख सकते थे माना कि सारे डाइनोसर्स बहुत अच्छे नहीं देख सकते थे मगर आज तक जितना पता चला है उसकी मताबिक इनसान से अच्छे देखी सकते थे और उनका चर्शमा भी नहीं था इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब बटन को तो यार ऐसे दबाओ जैसे कि तुम्हारा हाथ नहीं डाइनोसर का पंजा हो और हाँ बेल आइकन भी प्रेस कर देना